जनता उन्हें खोज रही है जो अपने आप को यादवों का नेता कहते हैं। वहीं Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav का एक ऐसा शर्मनाक बयान सामने आया है जिसे सुनकर आपको हंसी भी आएगी, गुस्सा भी आएगा। तो चलिए सबसे पहले आप Nitish Kumar का वो बयान सुन लीजिए, Tejashwi Yadav का वो बयान सुन लीजिए, उसके बाद हम आगे की बात आपको बताएंगे। लेकिन आपको बताते चले कि Tejashwi Yadav को अब यादव ही डंडा लेकर खोज रहे हैं, चुनाव में हराने की बात कर रहे हैं और आखिर Tejashwi Yadav के खिलाफ यादव ही क्यों माहौल बना पा रहे हैं, ये सारी बात इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं।
कहाँ आपराधिक घटना घट रही है? कौन कह रहा है?
Bihar में हिंदुओं की स्थिति सर, Bihar में हिंदुओं की स्थिति
आप जरा देखिए तो क्या बात है, यहाँ कोई आपराधिक घटना कितना कम है। कहाँ आपराधिक घटना घट रही है? कौन कह रहा है?
Bihar में हिंदुओं की स्थिति सर, Bihar में हिंदुओं की स्थिति।
आप जरा देखिए तो क्या बात है, यहाँ कोई आपराधिक घटना कितना कम है।
नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं Positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो खबरों से अपडेट रहने के लिए कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन तमाम लोगों को सहृदय धन्यवाद। अभी अभी आपने मुख्यमंत्री Nitish Kumar का एक शर्मनाक बयान सुना होगा और इसे ही कहा जाता है कि ये भाषा थेथरलोजी की भाषा कही जाती है और ये थेथरलोजी की भाषा इसीलिए कही जा रही है कि जिस Bihar में अपराध चरम सीमा पर है, हत्या लूट बलात्कार का दौर जारी है, पुलिस वाले की हत्या की जा रही है, पत्रकार के घर में घुस करके उस पर ताबड़तोड़ फायरिंग की जाती है, सर फाड़ दिया जाता है, सीने पर गोली मारी जाती है, जहां पर नाबालिग लड़कियों का खुलेआम रेप हो रहा है, जहां लड़कियों को नंगा करके उनके साथ जबरदस्ती की जाती है, उनके पिटाई की जाती है, उस राज्य के मुख्यमंत्री का ऐसा बयान काफ़ी शर्मनाक माना जा रहा है और इसे ही हिंदी भाषा में यानी कि आप कह सकते हैं ठेठ भाषा में थेथरलोजी कहा जाता है। और ऐसे लोगों को ही जो कि देख करके भी अनदेखा करते हैं, इनको ही कहा जाता है कि आपने थेथरलोजी किया है क्या। ठीक वही बात जो है मुख्यमंत्री Nitish Kumar से Bihar की जनता पूछ रही है कि माननीय मुख्यमंत्री जी, जिस Bihar में अपराध चरम सीमा पर है, उस राज्य के मुख्यमंत्री होते हुए आप ऐसा बयान कैसे दे सकते हैं कि Bihar में अपराध है कहाँ। और वो पत्रकारों से ही पूछ रहे हैं कि कहाँ हो रहा है अपराध, कहाँ हो रहा है अपराध, कहाँ हो रहा है अपराध। भला अब इसको थेथरलोजी न कहा जाए तो आखिर क्या कहा जाए। और जिस दिन पत्रकार के घर में घुस करके और ताबड़तोड़ फायरिंग की जाती है, सर में गोली मारी जाती है, सीने में गोली मारी जाती है, और सबसे बड़ी बात तो ये है कि सरकार के बारे में कहा जाता है कि Bihar में यादवों की सरकार है, दबे कुचलों की सरकार है, दलितों शोषितों वंचितों के मसीहा की सरकार है, तो आखिर उसी सरकार में यही लोग सुरक्षित नहीं हैं तो फिर आखिर दूसरे लोग कैसे सुरक्षित होंगे? ये सबसे बड़ा सवाल उठ रहा है और ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि लगातार जिस प्रकार से Bihar में हत्याओं का दौर जारी है, उस प्रकार से लग रहा है कि अब Bihar जो है वो जंगल राज रिटर्न पार्ट टू चल रहा है। जिस प्रकार से 2005 से पहले Bihar में स्थिति थी, वही स्थिति अब फिर से एक बार फिर से Bihar में आ चुकी है, जहां पर अपराधियों में पुलिस का कोई खौफ नहीं है और लगातार हत्याओं का दौर जारी है, अपहरण का लूट जारी है, बैंक लूटे जा रहे हैं, लेकिन पुलिस जो है हाथ पर हाथ धरे बैठी है। वहीं आपको बताते चले कि जब Bihar के डीजीपी आर एस भट्टी बने थे तो लोगों को एक नई उम्मीद जगी थी कि अब डीजीपी आर एस भट्टी को बनाया गया है, अब आर एस भट्टी जो है Bihar में अपराध पे लगाम लगाएंगे। लेकिन डीजीपी साहब जो है आने के बाद सो चुके हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि सरकार का उन पर काफ़ी दबाव रहता है। भाजपा नेताओं भी काफ़ी बार आरोप लगा चुके हैं कि डीजीपी आर एस भट्टी को काम करने नहीं दिया जा रहा, मुख्यमंत्री Nitish Kumar, उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav का प्रेशर काफ़ी रहता है, जिस वजह से डीजीपी जो है कोई बड़ा एक्शन नहीं ले पाते हैं। वहीं आपको बताते चले कि आप जरा सोचिए कि ये कहा जाता है कि यादवों की सरकार है और यादवों की सरकार में ही समस्तीपुर के मोहनपुर ओपी के थानाध्यक्ष की गोली मारकर हत्या कर दी जाती है, vimal kumar yadav पत्रकार की हत्या कर दी जाती है और जिस vimal kumar yadav पत्रकार की Araria में हत्या की गई है वो पत्रकार जो है सुरक्षा के लिए पहले ही एसपी साहब को कह चुका था, पुलिस वाले को कह चुका था कि दरअसल उसकी जान को खतरा है और जान की खतरा इसलिए बताया जा रहा था क्योंकि उनके भाई की पहले भी हत्या की जा चुकी है और बताया जा रहा कि चार साल पहले अप्रैल 2019 में विमल यादव के छोटे भाई गब्बू यादव की हत्या कर दी गई थी। उस वक्त गब्बू जो है बेलसरा पंचायत के सरपंच थे। गब्बू की हत्या का आरोप जो है रूपेश नामक एक व्यक्ति पर लगा था और उसी केस में vimal kumar yadav अपने भाई के ही केस में मुख्य गवाह थे और गवाह को ये खत्म करने की कोशिश थी, उनको जान से मारने का कई बार धमकी मिल चुका था और इसके बारे में उन्होंने पुलिस से संपर्क किया था और अपनी सुरक्षा के प्रति खतरा बताया था, अपनी जान को खतरा बताया था और पुलिस से सुरक्षा की मांग की थी। लेकिन इसके बावजूद भी पुलिस उन्हें सुरक्षा नहीं दे पाती है और उनकी दिन दहाड़े हत्या कर दी जाती है, घर में घुस करके हत्या कर दी जाती है। जरा सोचने की बात है कि अपराधियों का मनोबल कितना बढ़ चुका है कि अब घर में घुस घुस करके हत्या हो रही है, पुलिस वाले की हत्या हो रही है, कहीं पे बलात्कार हो रहा है, कहीं पे रेप हो रहा है और इसके बावजूद जो है Tejashwi Yadav जो है थेथरलॉजी के साथ कहते हैं कि दिल्ली में भी, Tejashwi Yadav कहते हैं कि दिल्ली में भी हत्याओं का दौर जारी है। तो आखिर सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये Tejashwi Yadav थेथरलॉजी नहीं कर रहे हैं तो आखिर क्या कह रहे हैं? यानी कि अगर आपको अगर कहा जाए कि हमारे राज्य में चोरी क्यों हो रही है तो आप कहेंगे जो वहाँ भी चोरी हो रहा है तो तुम्हारे यहाँ भी चोरी होगा, तो ये कोई बात थोड़ी है। आपको आखिर लाया क्यों गया है?
कहाँ पे कम चोरी, यानी कि चोर, यानी कि आप तो ये कह रहे हैं कि जितने भी नेता होते हैं सबके सब चोर हैं, सबके सब जो है कहीं पे कम चोरी होती है, कहीं पे ज़्यादा चोरी। अब आप ये कह दीजिएगा कि पाकिस्तान में ऐसे लूट हो रहा है, पाकिस्तान में तीन सौ रुपये किलो अगर आटा हो गया तो हम Bihar में भी तीन सौ किलो कर देंगे। ये तो कोई बात नहीं हुई माननीय उप मुख्यमंत्री जी कि जैसा आप थेथरलॉजी भरा बयान दे रहे हैं कि अब दिल्ली में हो रही है हत्याएं तो Bihar में हो गई तो क्या बात है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar भी वही बात बोल रहे हैं कि Bihar में जो हत्या लूट बलात्कार जो हो रहा है वो उसकी दर सबसे कम है, दूसरे राज्यों में जाकर के देखिए इससे ज़्यादा हो रहा है। तो सबसे बड़ी बात है कि आप क्या ये कंपटीशन चल रहा है क्या कहीं का कि आपको उस राज्य में हो रहा है तो इस राज्य में भी होना चाहिए। थेथरलॉजी की कोई सीमा नहीं है। वही आपको बताते चले कि माननीय उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav को शर्म आनी चाहिए कि वो अपने आप को यादवों का नेता कहते हैं, उनके पिताजी अपने आप को यादवों का मसीहा कहते हैं। लेकिन आप जरा सोचिए कि समस्तीपुर के एक मोहनपुर ओपी के थाना प्रभारी की खुलेआम जो है वो भी यादव जाति के थे, उनकी हत्या कर दी जाती है, vimal kumar yadav की हत्या कर दी जाती है, लेकिन मुख्यमंत्री Nitish Kumar और Tejashwi Yadav को थोड़ा भी शर्म नहीं आता है। ये लोग एक ट्वीट तक नहीं करते हैं, एक फेसबुक पोस्ट तक नहीं करते हैं और बुड़बक हैं वो लोग जो इन नेताओं के लिए जान देने की बात करते हैं और कहते हैं कि यादवों की सरकार है। अगर यादवों की ही सरकार है तो उस यादवों की सरकार में यादव की ही हत्या क्यों हो रही है? ये सवाल, क्या वो यादव नहीं थे? एक सिर्फ और सिर्फ Tejashwi Yadav ही यादव है क्या? बाद बाकी लोग यादव नहीं है क्या? क्या vimal kumar yadav यादव नहीं थे क्या? क्या मोहनपुर ओपी के जो थाना प्रभारी थे वो यादव नहीं थे क्या? लगातार जिस प्रकार से यादवों की हत्या Bihar में हो रही है और यादवों की सरकार में ही हो रही है, उससे बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह Tejashwi Yadav पर लग रहा है। Tejashwi Yadav से लोग काफ़ी नाराज़ बताए जा रहे हैं और Tejashwi Yadav से ये सवाल पूछ रहे हैं कि आप अपने आप को यादवों का नेता कहते हैं, लेकिन आपके जंगल राज में यादव भी सुरक्षित नहीं बचे हैं। और कहा भी गया है कि घर में जब आग लगेगी तो जलेगा पूरा मोहल्ला, और ये पूरा मोहल्ला जलने की बात है, इसमें सब लोग मरेंगे, कोई यादव नहीं। अपराधी कभी जात देख करके गोली नहीं चलाता है कि सामने वाला यादव है या राजपूत है या Bhumihar है। आप जरा सोचने की कोशिश कीजिए कि जिस भस्मासुर को भगवान शंकर ने वरदान दिया था, उसी भस्मासुर ने भगवान शंकर को ही सबसे पहले भस्म करने की ठानी। तो इस बात को लोगों को समझना चाहिए। अगर आप भ्रष्ट सरकार को, अगर आप ऐसे सरकार को बढ़ावा देते हैं जो कि जंगल राज के प्रणेता हैं, तो जब जंगल राज आएगा तो उसमें सभी जाति के लोग मरेंगे, उसमें कोई गिन करके नहीं मरेगा कि सिर्फ Bhumihar मरेगा, सिर्फ राजपूत मरेगा, सिर्फ लाला मरेगा, सिर्फ पासवान मरेगा, सिर्फ कुर्मी मरेगा, सिर्फ कोयरी मरेगा, सिर्फ कुशवाहा मरेगा, बल्कि सभी जाति के लोग मरेंगे। उसमें यादव भी होंगे, दलित भी होंगे, शोषित भी होंगे, वंचित भी होंगे। आपको एक घटना याद होगी कि श्रीकांत पासवान के शरीर पर किस तरीके से उनके लाश पर पेशाब कर दिया जाता है दूसरे धर्म द्वारा। तो ये लगातार जो कुछ भी Bihar में हो रहा है, ये जंगल राज की पराकाष्ठा है। आपकी इन सारे मुद्दों पर क्या राय है, आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। जुड़े रहें हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.